हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। मैं आपकी shweta ma'am. बच्चों, ये हमारे क्लास सिक्स की साइंस की बुक है और पिछले वीडियो में हमने question number one, two, three, four यहाँ तक हमने कंप्लीट कर लिया था। आज हम देखेंगे question number five. Question number five कह रहा है differentiate between hand picking and sieving, यानी कि हैंड पिकिंग क्या होता है, सिविंग क्या होता है, दोनों के बारे में हमको बताना है। डिफ्रेंशिएट मतलब दोनों को आप एक्सप्लेन कर दीजिए तो दोनों में के बीच में अंतर समझ में आ जाएगा, है ना। हमको दोनों का डिफ्रेंशिएट करना है, डिफरेंस बताना है, दोनों में क्या-क्या अंतर होता है। यहाँ से आप क्वेश्चन लिख लीजिए, फिर मैं आपको आंसर बताती हूँ। ओके बच्चों, आंसर के लिए हम चलेंगे पेज नंबर थर्टी थ्री पर। बच्चों, यह है हमारा हैंड पिकिंग। ये पहले भी एक क्वेश्चन में आ चुका है। हैंड पिकिंग का मतलब होता है हाथ से चुनना, ठीक है ना। जैसे यहाँ पर देखिए, ये जैसे चावल हमने ले लिया, चावल में कंकड़ वगैरह है, उसको हम हाथ से चुन करके बाहर निकालते हैं, इसको हैंड पिकिंग बोला जाता है। सेकेंड दिया है सीविंग। तो सीविंग का मतलब होता है इस तरीके से चाल करके, ठीक है ना। जैसे मान लो कि चावल भी हम लेते हैं या आटा हमने ले लिया, तो आटे को लेकर के हम ऐसे ऐसे क्या करते हैं, इसमें है ना, इसमें चाल करके इसको अलग करते हैं और जो हमारा अनवांटेड मटेरियल है, वेस्टेज मटेरियल है, वो इसके अंदर ही रह जाएगा। तो इस तरीके से चाल करके बाहर निकालना, इसको बोलते हैं सीविंग। और हाथ से जब हम चुन करके बाहर उसको हटाते हैं अनवांटेड चीज़ों को, तो इसको हम बोलते हैं हैंड पिकिंग। अब आप लिखेंगे this method is applied to separate unwanted solid impurities, ठीक है। जो सॉलिड इम्प्योरिटीज हैं उनको हटाना from a useful solid by hand, है ना। यूजफुल सॉलिड से अनवांटेड सॉलिड को बाहर निकालना हाथ के द्वारा, ठीक है ना, हाथ से। This method is used when one of the component is present in small, जब एक कंपोनेंट जो होता है वो छोटा होता है, है ना, स्मॉल क्वांटिटी मतलब कम मात्रा में है, एंड डिफरेंट इन कलर, और उसका कलर, शेप, साइज सब अलग है। जो कंकड़ वगैरह रहते हैं वो कम मात्रा में होते हैं, उनके कलर, शेप, साइज, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, डिफरेंट होती हैं, अलग होती हैं, तो वो उसमें से चावल में से दिखाई हमको दे जाता है। उसको हम it can be picked by the manually, इसको हम मैनुअली हाथ से उसको हम हटा देते हैं और इसी मेथड को बोला जाता है हैंड पिकिंग। तो आपको बच्चों यहाँ तक लिखना है, ठीक है। तो पहले आपने यहाँ लिखा, इसको आप एक बार लिख लो, ठीक है बच्चों। उसके आगे हम लिखेंगे यहाँ से, यहाँ से यहाँ तक लिख लीजिए आप। ओके बच्चों, सेकेंड वाला हम लिखेंगे, दिया है सिविंग।
Sieving refers to the separate of a mixture of particles of different size, different sizes using sieves. Sieves का मतलब होता है कोई भी चीज़ छानने वाला, मतलब जो चलनी होता है वो चीज़ें। Each with a uniform size holes, उसमें सारे में बराबर साइज के होल्स होते हैं इसके अंदर, इस चलनी में बराबर साइज के होल्स होते हैं और इसके द्वारा जब हम छान के अलग करते हैं तो इसी प्रोसेस को बोला जाता है sieving. If the component of a mixture are of different size, यदि डिफरेंट साइज के रहेंगे they can be separate by the sieving, तो हम उसको सीविंग से छान सकते हैं, है ना। आटे के अंदर आटा जो होता है वो बहुत बारीक होता है और जो उसमें, अ, अनवांटेड मटेरियल है वो थोड़े बड़े होते हैं, तो आराम से हम उनको इस तरीके से छान करके अलग कर सकते हैं। The smaller particles pass through the poles, pores या होल्स से जो स्मॉल पार्टिकल्स होते हैं वो बाहर निकल जाते हैं of the sieves, whereas the largest component is retained on the sieves, और जो बड़े होते हैं वो इसी सीव्स के अंदर रह जाते हैं, ठीक है। इस मेथड को बोलते हैं हम सीविंग। अब इसको बच्चों राइट डाउन कर लीजिए आप। ओके, अब बच्चों आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बच्चों question number 6, name the factors on which solubility of a substance depend. ऐसे फैक्टर्स का नाम बताइए जिसके ऊपर सॉल्युबिलिटी डिपेंड करता है, ठीक है। सॉल्युबिलिटी क्या होता है ये हम बच्चों पढ़ चुके हैं, यहाँ देखिए 5 वाला पॉइंट। अब सॉल्युबिलिटी के ऊपर कौन-कौन से फैक्टर अपना इफेक्ट डालते हैं। फैक्टर का मतलब होता है जिनकी वजह से सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी या घटेगी, ठीक है ना, जो उसको प्रभावित करेंगे उनको बोला जाता है फैक्टर्स। तो यहाँ से बच्चों हम क्वेश्चन लिखेंगे और इसी क्वेश्चन में से आप आंसर भी हेडिंग डाल दीजिए क्वेश्चन लिखने के बाद, और यहाँ से लेके यहाँ तक हेडिंग डाल लो जितना मैंने अंडरलाइन किया है, ये आप हेडिंग डाल लीजिए। और आंसर के लिए चलेंगे बच्चों पेज नंबर 43 पर। देखिए बच्चों हमको फैक्टर्स लिखना है ना, तो सबसे पहले हम नंबर लिखेंगे नंबर 1, ठीक है। 3 फैक्टर होते हैं हमारा, तो नंबर 1 हम लिखेंगे और ये सारी चीजें लिखेंगे। Solubility of solid solute generally increases with the rise in a temperature. मैंने आपको बताया था कि सॉल्युबिलिटी का मतलब क्या होता है, जैसे चीनी है उसको हम पानी में घोल रहे हैं, ठीक है ना, वो उसमें डिजॉल्व हो, हो रहा है। अगर हम चाहते हैं कि जल्दी डिजॉल्व हो जाए तो हम क्या करेंगे, राइज इन टेम्परेचर, यानी कि टेम्परेचर को बढ़ा दो, आप उसको गैस पे रख दो, है ना। आप एक ठंडे पानी में और जो है 2 चम्मच या 4 चम्मच चीनी, एक गिलास पानी लिया आपने, उसमें 4 चम्मच आपने चीनी डाल करके और उसको स्टर कर रहे हो धीरे धीरे, ठीक है। मान लो स्टर भी नहीं कर रहे हो, आपने छोड़ दिया ऐसे शुगर डाल करके, और वो शुगर कितनी देर में उसमें घुलेगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अगर चाहते हो आपकी जल्दी से शुगर वो घुल जाए तो उसको क्या करो कि गैस पे चढ़ा दो, है ना, टेम्परेचर दे दो उसको, गैस ऑन करो और फ्लेम के आप देखोगे टेम्परेचर बढ़ते ही वो चीनी जल्दी से उसमें सॉल्युबल हो जाता है, ठीक है। तो इसने सॉल्युबिलिटी को इफेक्ट किया, प्रभावित किया, तो हमारा नंबर 1 हो जाएगा यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है, कि टेम्परेचर वो एक फैक्टर है जो कि सॉल्युबिलिटी को प्रभावित करता है। ओके बच्चों, तो हम अपना फर्स्ट पॉइंट यहाँ से यहाँ तक लिख लेंगे, ठीक है। वीडियो को यहाँ पर पॉज करके आप इसको राइट डाउन कर लो। अब बच्चों हमारा देखिए सेकेंड पॉइंट क्या होगा, continuous stirring of a solution. दूसरा पॉइंट ये होगा कि आप जो है जैसे आपने एक गिलास पानी में चार चम्मच चीनी डाला है तो कंटिन्यूअस स्टरिंग करिए। स्टरिंग का मतलब चम्मच लेकर के उसको हिलाते रहेंगे, ठीक है ना, बराबर उसको ऐसे ऐसे स्टर स्टर करते रहेंगे तो भी वो जल्दी घुल जाएगा। अगर हमने उसमें शुगर डाल करके छोड़ दिया तो वो तो धीरे धीरे घुलेगा, अगर टेम्परेचर बढ़ा दिए तो जल्दी घुल जाएगा, या फिर हम स्टर करेंगे तो जल्दी घुल जाएगा। यानी कि सॉल्युबिलिटी बढ़ती है स्टरिंग करने से भी, ठीक है। तो सेकेंड फैक्टर ये है जो कि उसके ऊपर इफेक्ट डालेगा सॉल्युबिलिटी के ऊपर, ओके। और थर्ड फैक्टर हमारा क्या होता है बच्चों, solute in the powdered form. अब जो शुगर है बड़े बड़े अगर हमने उसके दाने ले लिए, ठीक है, हमने उस शुगर के इतने बड़े बड़े अगर हमने दाने ले लिए हैं और इसको अगर हम पानी में डालते हैं सॉल्वल होने के लिए, और दूसरी जगह पे हमने ले लिया एकदम इसका पाउडर ले लिया, ठीक है ना, इसको हम डालते हैं सॉल्वल होने के लिए, तो कौन सा जल्दी इसमें से घुलेगा? जाहिर सी बात है कि ये पाउडर वाला क्या होगा, वो जल्दी उसमें डिजॉल्व हो जाएगा। तो सॉल्युबिलिटी है ना, सॉल्युबिलिटी कैसे बढ़ती है, जब वो पाउडर के फॉर्म में रहेगा तो सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी, ठीक है। तो इसका मतलब पाउडर के फॉर्म में छोटे पार्टिकल्स का होना भी सॉल्युबिलिटी पर इफेक्ट डालता है। तो ये हो गया इसका थर्ड फैक्टर। तो हमको हमारा फर्स्ट फैक्टर यहाँ से यहाँ तक होगा, सेकेंड फैक्टर यहाँ से यहाँ तक होगा, थर्ड फैक्टर यहाँ से यहाँ तक होगा, ठीक है बच्चों। वीडियो को पॉज करके आप इसको राइट डाउन कर लीजिए। ओके बच्चों, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बच्चों यहाँ से हम क्वेश्चन लिखेंगे, डिफ्रेंशिएट बिटवीन द फॉलोइंग, मतलब कोई दो टॉपिक दिया गया है, उन दोनों के बीच में हमको डिफरेंट बताना है, मतलब दोनों को डिफाइन कर देंगे ताकि पता पड़ जाएगा कि दोनों में क्या डिफरेंस है, ठीक है। तो इसमें हमारा देखिए हमारा क्वेश्चन जो है, देखिए बच्चों इसमें फर्स्ट क्या दिया हुआ है, डिफरेंस हमको बताना है pure substance and mixture. Pure substance और मिक्सचर में क्या अंतर होता है वो हमको बताना है, ठीक है। यहाँ से आप क्वेश्चन लिख लीजिए, फिर हम आंसर की तरफ आगे बढ़ते हैं। देखिए बच्चों हम आंसर में लिखेंगे, यहाँ पर हेडिंग डालेंगे प्योर सब्सटेंस। प्योर सब्सटेंस क्या होता है, a substance that contain only one chemical substance. ऐसा कोई भी सब्सटेंस, ठीक है, जिसमें केवल एक ही सब्सटेंस हो। जैसे आपने पानी लिया, उसमें अगर केवल एच टू ओ है, केवल वाटर है, तो वो प्योर सब्सटेंस कहलाएगा। आपने लोहा लिया, आयरन, उसमें केवल आयरन है, उसके अलावा कुछ भी नहीं है, तो वो क्या कहलाएगा, प्योर सब्सटेंस कहलाएगा। आपने चावल लिया है, उसमें केवल चावल है, उसके अलावा कुछ भी नहीं है, तो वो क्या कहलाएगा, प्योर सब्सटेंस कहलाएगा।
तो ये हो जाएगा प्योर सब्सटेंस का डेफिनेशन, ठीक है। उसके बाद है मिक्सचर। मिक्सचर क्या होता है? जिसमें दो या दो से अधिक सब्सटेंस आपस में मिक्स हो गए हों और substance that can be separated into two और मोर डिफरेंट सब्सटेंसेस। दो या दो से अधिक चीजें अगर मिक्स हो गई हो तो वो क्या कहलाएगा? मिक्सचर कहलाएगा। अब वो प्योर सब्सटेंस नहीं कहलाएगा बल्कि मिक्सचर कहलाएगा, है ना। चावल ले लेकर उसमें दाल वगैरह सारी चीजें मैंने मिला दिया है कि मैं मिक्स कर दिया तो वो क्या कहलाएगा? मिक्सचर कहलाएगा, ठीक है बच्चों। तो इन दोनों का आप डेफिनेशन लिख लो, दोनों का हेडिंग डालेंगे, प्योर सब्सटेंस हेडिंग डाल करके लिखेंगे और मिक्सचर हेडिंग डाल के लिखेंगे। ओके बच्चों, तो यहाँ तक हो गया। अभी हमारे आगे और भी उसमें क्वेश्चन है जो कि हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो अभी तक का आप इतना काम कंप्लीट कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके बच्चों, हैव नाइस डे।